Good morning dear students. Class eleventh के विद्यार्थी, इस क्लास के तहत आप लोगों को लेसन वन जो प्रोज का पढ़ाया गया था, ठीक, उसका क्वेश्चन आंसर कैसे करना है, क्योंकि चार चार नंबर के दो क्वेश्चन आएंगे आप लोगों के, आठ नंबर वो शॉर्ट आंसर होगा और एक क्वेश्चन आएगा सात नंबर का, वो लॉन्ग क्वेश्चन होगा। ठीक है, तो आप लोगों को कैसे क्वेश्चन का उत्तर करना है वो हम बताने चल रहे हैं, क्योंकि अब यहाँ पर ना तो रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट एक्सप्लेनेशन पूछा जाएगा, ना ही पैराग्राफ दे करके क्वेश्चन आंसर पूछा जाएगा। मतलब कि जैसे पहले पैराग्राफ पढ़ने को दिया जाता था उसके बाद क्वेश्चन आंसर पूछा जाता था, वैसा भी नहीं पूछा जाएगा। सीधे सीधे आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा थर्टी वर्ड्स का, जो चार नंबर का होगा, मतलब टोटल तीन क्वेश्चन दिए गए रहेंगे जिसमें से दो करना रहेगा, चार चार नंबर के, मतलब आठ मार्क्स के होंगे। और एक क्वेश्चन जो होगा आपका वो डेढ़ सौ शब्दों में लगभग लिखना रहेगा, उसका सात नंबर होगा। तो इस तरीके से आपका प्रश्न पैटर्न बनेगा। ठीक, अब इसमें आपको मान लीजिए हमने पहला क्वेश्चन लिया, how was the grandfather's appearance in the portrait. सबसे पहले आपको क्वेश्चन समझना है, how was the grandfather's appearance in the portrait. अब इसमें आप क्या लिखेंगे, in the portrait the grandfather seemed bearing a big turban and loose fitting clothes. His long white beard covered the waist part of his chest and he looked at least a hundred year old. आप लोग पैराग्राफ पढ़ेंगे तो वहां पर सीधे यही सेम टू सेम वर्डों में लिखा गया है। देखिए लिखा भी गया है क्वेश्चन कि फोटो चित्र में दादा किस प्रकार दिखाई दे रहे थे, तो उत्तर आपका लिखा गया, फोटो में दादा एक बड़ी पगड़ी पहने हुए दिख रहे थे तथा ढीले ढाले कपड़े पहने हुए थे। उनकी लंबी सफ़ेद दाढ़ी ने उन्हें अधिकतर, मतलब उनकी अधिकतर छाती का हिस्सा ढक रखा था और वह कम से कम नौ वर्ष के प्रतीत होते थे। देखिए हो सकता है कि आपकी बुक से, मतलब जो टेक्स्ट बुक आपने रखा है उसका क्वेश्चन अलग हो, लेकिन इससे कोई मतलब नहीं है कि आपको क्वेश्चन का आंसर करना केवल सीखना है। अगला लिखा गया, how did the grandmother seem according to the author. दादी माँ कैसे दिख रही थी लेखक के अनुसार। लेखक आपको पता है राइटर कौन है, खुशवंत सिंह। तो अब यहां पर देखिए, according to the author the grandmother seemed young and pretty, सुंदर दिख रही थी। She had always been short and fat and slightly bent, छोटी थी, मोटी थी, थोड़ा सा झुकी हुई थी। Her face was criss cross wrinkles, she was so terribly old. मतलब जो उनका चेहरा था ना, उनके चारों ओर झुर्रियों से भरा हुआ था।
ठीक, वह इतनी ज़्यादा बूढ़ी दिखाई देती थी कि और ज़्यादा नहीं दिखाई दे सकती थी तथा 20 वर्षों से एक ही उम्र में क्या थी, रुकी हुई थी। तो ये आपका दूसरा प्रश्न हुआ। तो आप लोग इन दोनों प्रश्नों को राइट डाउन करेंगे और इसके उत्तर को लिखेंगे। आगे आपको दिखा रहे हैं हम, देखिए तीसरा प्रश्न है, बहुत आसान है, आप लोग लिखेंगे, याद करेंगे तो आपको आसानी से याद हो जाएगा, क्योंकि लेसन स्टार्ट करेंगे, इसके बाद वर्ड मीनिंग नोट करेंगे, इसके बाद क्वेश्चन आंसर, शॉर्ट आंसर, फिर लॉन्ग आंसर, यही इतना आपको करना है। देखिए describe the daily routine of grandmother, दादी माँ के डेली रूटीन को आपको डिस्क्राइब करना है। देखिए लिखा है every day the grandmother use to wake up the author and wake up the author, मतलब लेखक को उठाती थी, and after taking bath and dressing him up she dropped him to the school. She prepared his slate, reed pen, reed मतलब नरकट होता है, and ink pot. Near the school in the temple she reads the scriptures and during the departure from the school she picked the author and threw the ठीक है stale chapatis to the stray dogs. वहाँ जाती थी, मंदिर में रहती थी, क्योंकि मंदिर में लर्न कराया जाता था बच्चों को पाठ, और दादी माँ वहाँ बैठी रहती थी और लौटते समय जो बासी रोटी अपने साथ लेखक को लंच के लिए लेके जाती थी और कुत्तों को खिलाने के लिए लेके जाती थी, उन्हें खिलाती थी। ओके, अगला लिखा गया है when was it a turning point to their friendship, मतलब कब मोड़ आया दादी के बीच में और लेखक खुशवंत सिंह के बीच, मतलब दोनों राइटर के बीच और दादी माँ के बीच कब सेपरेशन हुआ, मतलब अलगाव कब आया, टर्निंग पॉइंट कब आया, मोड़ बिंदु कब आया। इसमें देखिए, when the author parents were comfortably settled in the city, they called off the author and his grandmother to live with them in the city house. उन्हें बुला लिया शहर में, जब उनके दादा मतलब उनके पेरेंट्स माता पिता सेटल हो गए, दिल्ली में आए थे रहने के लिए, वहाँ पर जब सेटल हो गए तो वो पंजाब से लेखक और उनकी दादी माँ को कहाँ पर बुला लिए, शहर दिल्ली बुला लिए। That was the time when there came a turning point in their relations, जब उनके संबंधों में एक मोड़ बिंदु आया। ओके, देखिए चौथा क्वेश्चन आप लोग उत्तर नोट कर लेंगे। पांचवा लिखा गया है why was she not satisfied from the city schools, शहर के स्कूल से वह सेटिस्फाई क्यों नहीं थी, because there was no religious, ठीक, स्टडीज, क्योंकि धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाती थी। और क्या दी जाती थी, संगीत की शिक्षा। संगीत उस समय हारलाट बोला जाता था, मतलब वेश्याओं की शिक्षा को माना जाता था।
लिखा है she was not satisfied from the city schools because in city schools there was no teaching of God and scriptures. Instead there were the teaching of science, mathematics and music which were out of reach and faith. इसको आप लोग लर्न कर लेंगे। छठा क्वेश्चन देखिए, why did she stop to talk to the author? वो लेखक से बात करना क्यों बंद कर दी? She stop to talk the author because she was very unhappy, क्योंकि बहुत खुशी मतलब नाखुश थी, इसलिए उस उनसे बात नहीं करती थी। She could not help him with his lessons, क्योंकि वो उनके लेसन जो उनका पार्ट था उसमें मदद नहीं कर सकती थी। शी वाज डिस्ट्रेस्ड, वो उदास थी, because there was no teaching about God and scriptures. अब देखिए वहाँ बताया ईश्वर और जो हमारी धार्मिक पुस्तकें हैं उनका अध्ययन नहीं कराया जाता था, इसलिए एंग्री थी। Above all it was music, अब इससे हुई पर वहाँ पर संगीत पढ़ाया जाता था। विच अकॉर्डिंग टू हर, जो उनके अनुसार was not for gentle folk, मतलब ये सब लोगों की शिक्षा नहीं थी। शी सेड नथिंग, वह कुछ नहीं कही, but her silence meant disapproval, लेकिन उनकी जो चुप्पी थी वही क्या था, उनकी असहमति या अस्वीकृति थी। क्वेश्चन नंबर सेवन पर चलते हैं। देखिए, what was the happiest half hour of the day for the grandmother? Grandmother के लिए आधा कौन सा खुशहाली का दिन था, खुशनुमा आधा घंटा जो दिन में होता था वो कौन सा था? जब वो चिड़ियों के पास रहती थी, मतलब चिड़ियों गौरैयों को खिलाती थी, वो उनके खुशहाली का समय होता था। ठीक, देखिए यहाँ लिखा गया the happiest half hour of the day for the grandmother was the time of afternoon when she used to feed the sparrow. She sat in the veranda breaking the bread into little pieces and hundreds of little birds collected round her, sitting on her legs, shoulders and even on her head. She smiled but never scolded them away. लेकिन कभी उन्हें दूर नहीं भगाती थी। ये सातों क्वेश्चन का आंसर आप लोग नोट करेंगे, ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन हुआ। ठीक, अब इसके बाद देखिए आप लोगों को यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट है, फिर क्वेश्चन नंबर नाइन है। ठीक, इसमें वीडियो भी क्लियर नहीं, इसको आप लोग मत करिएगा। यहाँ पर आते हैं हम लोग लॉन्ग आंसर टाइप में, एक क्वेश्चन आप लोगों को बताने चल रहे हैं।
What was the routine of grandmother with the grandsons for the days, describe. ये आपका अभी शॉर्ट आंसर लिखा गया, उसी का लगभग बड़ा रूप है, इसमें लिखा गया। लिखा गया the grand the author was and his grandmother lived in the village, वो गांव में रहती थी। सिंस चाइल्डहुड, बचपन से, author's grandmother took care of him because author's parents were settled in the city. दादी माँ ही लेखक की देखभाल करती थी क्योंकि उनके माता-पिता शहर में अस-, चले गए थे। सिंस मॉर्निंग टू नाइट, सुबह से लेकर के रात तक, all the activities of the author were guided by the grandmother. सारा जो सारे क्रियाकलाप एक्टिविटीज किसके द्वारा मार्गदर्शित किए जाते थे? दादी माँ के द्वारा। She used to wake him up, वह उसे जगाया करती थी, in the morning and get him ready for school, और उसे स्कूल के लिए तैयार करती थी। शी बाथड मतलब नहलाती थी, एंड ड्रेस्ड द ऑथर, और लेखक को कपड़े पहनाती थी, ऑल द टाइम, पूरे समय। There was the prayer on the grandmother's lips, और हमेशा प्रार्थना रहती थी कहाँ पर? दादी माँ के ओठों पर। Then she would fetch his wooden slate, उसके बाद उसके लकड़ी के जो तख्ती होती थी उसको तलाशती थी। After cleaning it tiny earthen ink pot, उसको साफ करने के बाद एक छोटा सा मिट्टी की दवात रख देती थी, एंड अ रेड पेन, और एक लाल कलम। Tie them all in a bundle, सबको एक बंडल में बांध देती थी, and handle them to the author, और उसे लेखक को दे देती थी। देन, तब, आफ्टर ब्रेकिंग, आफ्टर ब्रेकफास्ट, मतलब सुबह का जो नाश्ता होता है उसके बाद वेंट टू स्कूल, स्कूल जाते। नाश्ते में क्या लेते बताए थे आप लोगों को, शाम वाली रोटी मक्खन लगा के ना। At the temple which was attach to school, और वह टेम्पल जो स्कूल से जुड़ा हुआ था, शी रीड द स्क्रिप्चर्स, वो पढ़ती थी क्या, धार्मिक पुस्तकें, and then return in the way, उसके बाद साथ में रास्ते से वापस होती, gave stale chapatis to the village dogs, और जो बासी रोटियां होती थी गांव के कुत्तों को देती। Thus she used to pass her whole day, इस तरीके से वो अपना पूरा दिन गुजारती थी। ओके, अब देखिए यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग यहाँ से वीडियो रोकेंगे और लिख डालेंगे, ठीक, और पढ़ लेंगे। अगर समस्या होगी तो आप लोग क्या करेंगे, पूछेंगे। Okay, thank you for this class. अब आप लोग एक लॉन्ग क्वेश्चन, मतलब दो लॉन्ग क्वेश्चन लिखेंगे और आप लोगों को सात क्वेश्चन शॉर्ट आंसर बताया गया था। पहले लेसन का नाम, राइटर का नाम लिखेंगे, फिर वर्ड मीनिंग नोट करेंगे, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन लिखेंगे, फिर लॉन्ग आंसर दो क्वेश्चन लिख लेंगे, आपका लेसन क्या हो जाएगा, complete. Okay, thank you for this class.